नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में नहीं खुलेंगे मंदिर, सुप्रीम कोर्ट के आदेश का होगा अध्ययन। बुधवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक आयोजन हुई। बता दें, सीएम hemant Soren की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में सुप्रीम कोर्ट में चल रहे मामले को लेकर मंदिर खोलने पर निर्णय नहीं हो सकता। फिलहाल राज्य में मंदिर नहीं खुलेंगे। बता दें, अगले सप्ताह होने वाली बैठक पर सबकी निगाहें टिक गई है। बैठक के बाद बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अध्ययन के बाद ही राज्य में मंदिर खोलने का निर्णय होगा। बता दें, आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक आयोजन होने से यह संभावना बढ़ गई थी कि राज्य में कोरोना काल से बंद धार्मिक स्थलों को जल्द खोला जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के अन्य जिलों में मानसून की स्थिति सामान्य रहेगी। राज्य के सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा के साथ पश्चिमी जिलों में मध्य दर्ज की बारिश के साथ मेघ गर्जन और वज्रपात हो सकती है। पूर्वानुमान में बताया गया है कि 11 सितंबर तक मध्य बंगाल की खाड़ी में एक नया कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। इसके कारण 12 सितंबर से राज्य के मौसम में फिर से परिवर्तन देखने को मिलेगा। इसके बीच में 9 सितंबर से 10 सितंबर के बीच राज्य में मौसम और मानसून की स्थिति समान रहेगी। झारखंड सीएम हेमंत भी जातिगत जनगणना के हैं पक्षधर, पीएम को पत्र लिखकर मांगा समय। बिहार के सीएम नीतीश कुमार के बाद झारखंड के सीएम hemant Soren भी जातिगत जनगणना के पक्षधर दिखे। इसको लेकर जल्द ही झारखंड सरकार केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजेगी। इस बात की घोषणा सीएम श्री सोरेन ने विधानसभा में की। इस बाबत उन्होंने पीएम मोदी को पत्र लिखकर मांग पत्र सौंपने संबंधी तारीख और समय की मांग की है। बता दें, राज्य समेत पूरे देश में जातिगत जनगणना हो, इसको लेकर झारखंड सीएम hemant Soren ने पीएम मोदी को पत्र लिखा है। पत्र के माध्यम से कहा गया है कि मेरे नेतृत्व में नौ सदस्यीय सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल आपसे मिलना चाहती है। भेंट कर जाति आधारित जनगणना कराने से संबंधित मांग पत्र सौंपना चाहते हैं। इसके लिए तारीख और समय देने की अपील पीएम मोदी से की गई है। भाजपाइयों पर लाठीचार्ज के विरोध में झारखंड बंद का ऐलान। झारखंड विधानसभा में नमाज पढ़ने के लिए कमरा आवंटित करने का मामला सदन से सड़क तक पहुंच गया है। बुधवार को विपक्ष का विधानसभा घेराव के दौरान पुलिस की लाठीचार्ज में विधायक समेत कई भाजपा कार्यकर्ता घायल हुए। लाठीचार्ज के विरोध में भाजपा ने झारखंड बंद का ऐलान भी किया है। फिलहाल तारीख की घोषणा नहीं की गई है। बता दें, पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत बुधवार को पूरे राज्य से भाजपाइयों का हुजूम झारखंड विधानसभा की ओर बढ़ा। इनको रोकने के लिए पुलिस ने मुकम्मल व्यवस्था की थी। जगह जगह बैरिकेडेड की गई थी।
झारखंड में साक्षरता दर 50 साल में उनचास प्रतिशत बढ़ी। झारखंड ने पिछले 50 वर्षों में साक्षरता के क्षेत्र में लंबी छलांग लगाई है। पिछले 50 वर्षों में झारखंड की साक्षरता दर लगभग उनचास पॉइंट तीन तीन फीसदी बढ़ी, लेकिन इसके बाद भी राज्य के लगभग सत्ताईस फीसदी निरक्षर लोगों को साक्षर बनाने की चुनौती है। बता दें, राज्य में वर्तमान में अनुमानित साक्षरता दर लगभग तिहत्तर फीसदी है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में साक्षरता दर इक्कीस पॉइंट एक चार फीसदी थी। भाजपाइयों ने नियोजन नीति बिल की कॉपी फाड़ी। झारखंड विधानसभा में सत्र के दौरान विपक्ष के विधायकों ने नियोजन नीति बिल की कॉपी फाड़ दी। सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक आसन के सामने पहुंचे, सदन में हंगामा होने लगा। बता दें, भानु प्रताप शाही रिपोर्टिंग टेबल पर चढ़ गए। विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा ने भाजपा के विरोध प्रदर्शन के दौरान लाठीचार्ज के मुद्दे को भी उठाया। सवाल का जवाब नहीं मिलने पर विपक्ष के सभी विधायक आसन के सामने पहुंचे और हंगामा शुरू कर दिया। आदिवासियों की जमीन के हस्तांतरण और कब्जा की जांच विशेष समिति करेगी, सीएम हेमंत। झारखंड में आदिवासियों की जमीन का अवैध रूप से हस्तांतरण और कब्जे की जांच की बात कही है। झारखंड विधानसभा में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सीएनटी एसपीटी एक्ट का उल्लंघन कर जमीन हस्तांतरण मामले की जांच विधानसभा की विशेष कमेटी से कराने का सुझाव दिया है। मुख्यमंत्री से फुटबॉल अंडर सत्रह की खिलाड़ियों ने की मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बुधवार को विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में खिजरी विधायक राजेश कच्छप के नेतृत्व में फुटबॉल का प्रशिक्षण प्राप्त कर रही अंडर सत्रह के खिलाड़ियों ने मुलाकात की। फुटबॉल का प्रशिक्षण दे रहे प्रशिक्षक आनंद प्रसाद ने मुख्यमंत्री को बताया कि कांके और ओरमांझी में 300 बच्चियों को फुटबॉल का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री से प्रसाद ने एक आवासीय प्रशिक्षण केंद्र प्रारंभ करने का आग्रह किया। मुख्यमंत्री ने राज्य की बच्चियों के बेहतर प्रशिक्षण के लिए सुविधाएं उपलब्ध कराने की बात कही और सभी खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। जेएसएससी की परीक्षाओं में भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका को शामिल करने की मांग। झारखंड कांग्रेस के सचिव रणविजय सिंह ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से आग्रह किया है कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षाओं में द्वितीय पत्र में भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका भाषा को शामिल किया जाए। बुधवार को प्रेस क्लब में आयोजित प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा कि 5 अगस्त को कैबिनेट की बैठक में 12 क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषाओं को चिन्हित कर स्वीकृति दी गई। चिन्हित क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषाएं कोयलांचल में व्यापक तौर पर प्रयोग में नहीं लाई जाती, जिसके कारण कुछ अन्य जिलों में छात्रों को झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं में समान अवसर नहीं मिल पाएगा।
झारखंड में तेईस नए केस मिले हैं, जो रांची से तेरह, पूर्वी सिंहभूम से तीन, बोकारो से एक, धनबाद से एक, पश्चिमी सिंहभूम से दो, देवघर से एक, खूंटी से एक, जामताड़ा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ उनचालीस है। भारत में तैंतालीस हज़ार चार सौ एक नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख सतासी हज़ार पैंतालीस है। झारखंड सरकार पिछड़े वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने को तैयार। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के चौथे दिन बुधवार को मुख्यमंत्री hemant Soren ने सदन में कहा है कि राज्य सरकार पिछड़े वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने के लिए तैयार है। मुख्यमंत्री ने प्रश्नोत्तर काल के दौरान हस्तक्षेप करते हुए कहा कि राज्य सरकार जाति जनगणना कराने के लिए केंद्र सरकार से अनुरोध करेगी और इसके लिए एक सर्वदलीय समिति प्रधानमंत्री से मिलेगी। उन्होंने कहा कि नियोजन नीति, मूलवासी और आदिवासी को रोजगार मिले, इसके लिए उनकी सरकार कटिबद्ध है। झारखंड सीएमओ का घेराव करने निकले आजसू पर लाठीचार्ज। बुधवार का दिन विरोध प्रदर्शन का रहा। बता दें, भाजपा जहां झारखंड विधानसभा का घेराव करने सड़क पर उतरी, वहीं पिछड़ों को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग पर आजसू ने सीएम सचिवालय का घेराव करने की कोशिश की। इस दौरान आजसू के आठ जिलों के कार्यकर्ताओं ने मोराबादी से सीएम सचिवालय के लिए कूच किया, जिन्हें पुलिस ने सिद्धू कानू पार्क के पहले रोका। आजसू कार्यकर्ता बैरिकेडेड तोड़कर आगे बढ़ना चाहते थे, इस पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया, जिससे कई कार्यकर्ताओं को चोट भी लगी। धनबाद जज मौत मामले में सुराग देने वालों को अब मिलेंगे दस लाख रुपए। सीबीआई ने धनबाद जज उत्तम आनंद मौत मामले में सुराग देने वालों का इनाम राशि को दोगुना कर दिया है। पहले इनाम की राशि पाँच लाख रुपए रखी गई थी, लेकिन बुधवार को सीबीआई ने शहर के कई स्थानों पर पोस्टर चिपकाकर घोषणा की है कि जो भी मौत मामले में जानकारी देगा उसे दस लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। भारतीय किसान संघ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अनुषांगिक संगठन भारतीय किसान संघ ने किसान के हित में कृषि लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य घोषित करने की मांग को लेकर बुधवार को देश के 513 से अधिक जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन किया। बता दें, बुधवार को आयोजित इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम सभी स्थानों पर उपायुक्तों को ज्ञापन सौंपा गया। सौंपे गए ज्ञापन में प्रधानमंत्री से मांग की गई कि सरकार किसानों के हित में उचित निर्णय ले। यदि 10 दिनों में मांग पर विचार नहीं किया गया तो भारतीय किसान संघ आंदोलन के अगले चरण की ओर बढ़ेगा। निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत पद स्थानीय को नहीं मानने पर पचास लाख का जुर्माना। झारखंड में निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत पद स्थानीय के लिए आरक्षित होंगे। बता दें, नगर निकायों का आगामी चुनाव दलगत आधार पर भी नहीं होगा। दोनों नीतिगत फैसले से संबद्ध विधेयक बुधवार को विधानसभा में पारित किए गए। राज्यपाल की स्वीकृति के बाद विधि विभाग गजट नोटिफिकेशन निकालेगा। निजी कंपनियों में आरक्षण संबंधी विधेयक राज्य के निजी कंपनी में चालीस हजार रुपये प्रति माह वेतन वाले पचहत्तर फीसद पद पर स्थानीय युवक युवती के लिए आरक्षण किए जाने से संबंधित है। बता दें, इससे संबंधित नियमावली में दर्ज विभिन्न धाराओं का उल्लंघन करने पर कम से कम दस हजार से लेकर पाँच लाख रुपए तक जुर्माना भी लग सकता है। झारखंड के प्राथमिक शिक्षकों से उनके मैट्रिक व इंटर परीक्षा का ब्यौरा मांग रहा विभाग। अलग राज्य गठन के बाद से अब तक झारखंड में नियुक्त कितने प्राथमिक शिक्षक किस बोर्ड से उत्तीर्ण हैं, इसका ब्यौरा इकट्ठा किया जा रहा है। बता दें, प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र लिखकर यह जानकारी मांगी है कि वर्ष 2003 तथा वर्ष 2015-16 में प्राथमिक शिक्षकों की हुई नियुक्ति में कितने शिक्षक किस बोर्ड से मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण हैं। बता दें, प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के अवर सचिव अरविंद कुमार सिंह ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजकर मैट्रिक तथा इंटरमीडिएट के लिए अलग अलग जानकारी देने के लिए कहा है। विंध्याचल में नाव पलटने से रांची के बारह लोग गंगा नदी में डूबे। मिर्जापुर स्थित विंध्याचल धाम के अखाड़ा घाट पर गंगा स्नान कर दूसरे तट से लौटते समय नाव डूबने से एक ही परिवार के रिश्तेदार समेत बारह लोग डूब गए। हालाँकि नाविक व गोताखोर की मदद से छह लोगों को बचा लिया गया, लेकिन अन्य छह लोग लापता हैं। बता दें, लापता लोगों की तलाश में नाविक व गोताखोर लगे हुए हैं। डूबने वालों में रांची के धुरवा बस स्टैंड के करीब स्थित न्यू स्टार क्लब कृष्णा समिति के पास क्वार्टर नंबर पंद्रह सौ उनासी के रहने वाले राजेश तिवारी और राजेश तिवारी का साला जमशेदपुर निवासी दीपक मिश्रा के परिवार के लोग शामिल हैं। झारखंड नवनिर्माण दल ने सीएम को पत्र भेजा। तीन सूत्री मांग को लेकर झारखंड नवनिर्माण दल ने मुख्यमंत्री के नाम से मांग पत्र भेजा। यह मांग विजय सिंह, पुष्पा पन्ना, ए लुगुन, शिवचंद्र मांझी सहित अन्य ने संयुक्त रूप से भेजी है। इसमें स्थानीय नीति लागू करते हुए दो लाख बेरोजगारों को रोजगार देने, एचईसी के बंद पड़े प्लांट को चालू करवाने सहित रूपा तिर्की की मौत के मामले में दोषी व्यक्ति पर कार्रवाई की मांग की गई है। विधानसभा घेराव के दौरान लाठीचार्ज में कई बीजेपी नेता घायल। भाजपा के विधानसभा घेराव के दौरान पुलिस के लाठीचार्ज से कई कार्यकर्ता व नेता घायल हुए हैं। कई नेताओं को गंभीर चोट लगी है। लाठीचार्ज में घायल एक दर्जन नेता चोटिल होने के बाद रिम्स पहुँचे। इनमें से अधिकतर नेताओं का इलाज सर्जरी विभाग में और हड्डी रोग विभाग में चल रहा है। बता दें, घायल नेताओं में बीजेपी महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष आरती कुजूर, मंजू लता दुबे, डॉक्टर सीमा सिंह, सुजाता कुमारी, नीलम चौधरी, बसंत कुमार मित्तल का इलाज सर्जरी विभाग में चल रहा है। दलीय आधार पर नहीं होंगे नगर निकाय चुनाव। झारखंड में दलीय आधार पर नगर निकाय का चुनाव नहीं होगा। मेयर का चुनाव तो होगा, लेकिन अब पार्टी सिंबल नहीं दिया जाएगा, जबकि डिप्टी मेयर के चुनाव के लिए वोट नहीं पड़ेंगे। बता दें, चुने गए पार्षद ही अपने बीच से डिप्टी मेयर या उपाध्यक्ष का चयन करेंगे। झारखंड विधानसभा से बुधवार को झारखंड नगरपालिका विधेयक 2021 को मंजूरी दे दी।
अब इसे राज्यपाल के अनुमोदन के लिए भेजा जाएगा। इसके बाद यह विधेयक राज्य में लागू कर दिया जाएगा। रांची में बिना अनुमति विज्ञापन पट लगाने के कारण छह प्रतिष्ठानों पर तीन लाख इक्यानवे हजार का जुर्माना। बिना अनुमति के विज्ञापन पट लगाने पर रांची नगर निगम ने मेन रोड के छह प्रतिष्ठानों पर तीन लाख इक्यानवे हजार का जुर्माना लगाया। बता दें, मंगलवार को सभी प्रतिष्ठानों को नोटिस जारी कर पंद्रह दिनों के अंदर राशि जमा कराने का निर्देश दिया गया है। पंद्रह के अंदर राशि जमा नहीं करने पर निगम ऐसे प्रतिष्ठानों पर नगरपालिका अधिनियम के तहत कार्रवाई करेगा। बाबूलाल मरांडी के सलाहकार पर केस दर्ज। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के राजनीतिक सलाहकार सुनील तिवारी के खिलाफ मंगलवार की रात अरगोड़ा थाने में बाल श्रम कानून उल्लंघन के आरोप में केस दर्ज किया गया है। बता दें, केस श्रम अधीक्षक सह निरीक्षक अविनाश कृष्ण की लिखित शिकायत के आधार पर दर्ज किया गया है। शिकायत में लिखा गया है कि बाल कल्याण समिति के अध्यक्ष की ओर से उन्हें मामले में निर्देश दिया गया था। उन्होंने पुलिस को यह भी बताया कि एजी कॉलोनी निवासी सुनील तिवारी के घर से तेरह वर्षीय जो बच्ची पाई गई थी, उसका बयान सीडब्ल्यूसी ने लिखा था। स्मार्ट सिटी में बनेंगे झारखंड के ग्यारह मंत्रियों के बंगले। रांची स्मार्ट सिटी में दस एकड़ भूमि पर राज्य सरकार के ग्यारह मंत्रियों के सरकारी बंगले बनाए जाएंगे। राज्य सरकार ने इस योजना को मंजूरी दे दी है। मंत्रियों के बंगलों समेत पूरे परिसर के निर्माण पर कुल पैंसठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें, पूरा निर्माण वास्तुशास्त्र के अनुकूल होगा। वाहनों के फिटनेस के लिए एमवीआई भी होंगे अधिकृत। सभी तरह के व्यावसायिक वाहनों का फिटनेस प्रमाण पत्र के लिए आवेदन अब मोटरयान निरीक्षक को दिया जा सकता है। अब तक ऑथराइज्ड टेस्टिंग सेंटर को ही फिटनेस प्रमाण पत्र देने का अधिकार दिया गया था, लेकिन परिवहन विभाग ने लोगों की सुविधा को देखते हुए ऑथराइज्ड टेस्टिंग सेंटर और मोटरयान निरीक्षक को फिटनेस प्रमाण पत्र आदेश दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.